नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। covid-19 के माहौल के बीच देश भर में मनाई गई Eid. covid-19 के माहौल के बीच पूरे देश में Eid का त्यौहार मनाया गया। ऐसा पहली बार हुआ है जब मुस्लिम भाई बहन ने Eid ul Fitr की नमाज मस्जिद पर नहीं बल्कि घर में ही अदा की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति समेत कई नेताओं ने Eid ul Fitr की शुभकामनाएं दी हैं, जिसके तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लिखा कि Eid मुबारक, Eid ul Fitr की आप सभी को बधाई। यह खास पर्व हम सभी के जीवन में भाईचारा और शांति लेकर आए, कोई हर कोई स्वस्थ रहे और साथ ही सब खुश रहें। जिसके बाद राष्ट्रपति ने भी ट्वीट करते हुए सभी लोगों को Eid की बधाई देते हुए यह कहा है कि यह त्यौहार प्रेम, शांति और भाईचारे का प्रतीक है। Eid पर हमें समाज के जरूरतमंद लोगों का दर्द और उनके साथ साझा करने की प्रेरणा मिलती है। इस मौके पर साथ की भावना को मजबूत बनाएं और covid-19 के रोकथाम के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। आज से शुरू हुई उड़ान सेवा पिछले दो महीने में बंद के बाद आज से उड़ान सेवा शुरू कर दी गई है, जिसके तहत आज सबसे पहले दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर चार बज के पैंतालीस मिनट पर पुणे के लिए सबसे पहली फ्लाइट रवाना हुई है। यह फ्लाइट इंडिगो की थी। हालांकि उड़ान के दौरान यात्रियों में covid-19 के कारण परेशानी देखने को मिली। वहीं एयरपोर्ट परिसर पर समय से पहले सभी यात्री आते दिखाई दिए। आपको बता दें, फिलहाल आज से Andhra Pradesh और पश्चिम बंगाल में विमानों की सेवा शुरू नहीं की गई है, जिसकी जानकारी नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने दी थी। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि सोमवार से मुंबई और राज्य के अन्य हवाई अड्डों पर केवल सीमित उड़ानों के ही परिचालन किया जाएगा। वहीं Andhra Pradesh में छब्बीस मई और पश्चिम बंगाल में अट्ठाईस मई से घरेलू उड़ानों की शुरुआत की जाएगी। मानसिक मजबूती से covid-19 को हराना हुआ आसान। covid-19 के रोकथाम के लिए लगातार स्वास्थ्य मंत्रालय अपनी पूरी कोशिश में लगा हुआ है। वहीं इसी बीच covid-19 को लेकर एक अहम बात सामने आई है। खबरों की माने तो अगर किसी इंसान का इम्यूनिटी मजबूत है, नियमित जीवन शैली और कठोर परिश्रम की आदत है, तो covid-19 की चपेट में आने के बावजूद रिकवरी की संभावना बढ़ जाती है। जानकारों का मानना है कि सुरक्षा बलों में जवानों की मानसिकता और शारीरिक रूप से ज्यादा मजबूत होती है। राष्ट्रीय स्तर पर covid-19 संक्रमित से ठीक होने की दर चौवालीस फीसदी है, कुछ राज्यों में तो सैंतालीस फीसदी भी है, लेकिन सुरक्षा बलों में covid-19 से ठीक होने वालों की संख्या सत्तर फीसदी के आसपास है, क्योंकि सुरक्षा बल दिन रात मेहनत ताकत के साथ अपने कर्तव्य का पालन करते हैं और लोगों की रक्षा करते हैं। इसके साथ ही अपने जीवन शैली को भी काफी मजबूत बनाकर चलते हैं, जिसके कारण बीएसएफ प्रवक्ता शुभेंदु भारद्वाज ने कहा है कि अगर इच्छा शक्ति दृढ़ हो तो covid-19 से जीत पाई जा सकती है। उन्होंने आगे कहा कि हमारे यहाँ दो कैंसर के मरीज थे और तीन किडनी से परेशान थे, लेकिन वह दोनों covid-19 से बाहर आ चुके हैं। Driving license और रजिस्ट्रेशन की वैधता बढ़ाई गई इकतीस जुलाई तक। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने वाहन चालकों को covid-19 के इस माहौल में थोड़ी राहत दी है, जिसके तहत मंत्रालय ने Driving license और वाहन रजिस्ट्रेशन संबंधित दस्तावेजों की वैधता को इकतीस जुलाई तक बढ़ा दिया है। यह व्यवस्था देश भर के वाहनों के लिए लागू होगी। खबरों की माने तो मंत्रालय की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार वाहनों के जिन कागजातों का नवीनीकरण इस साल एक फरवरी से नहीं हुआ है, उसकी वैधता अब इकतीस जुलाई तक बढ़ा दी गई है। यानी कि बढ़ाए गए समय तक नवीनीकरण करा लेने से कोई भी विलंब शुल्क नहीं लिया जाएगा, न ही किसी तरह का जुर्माना देना होगा। लेकिन ध्यान रहे कि यह सुविधा उन्हीं वाहन चालकों के लिए होगी जिन्होंने एक फरवरी या उसके बाद उस कागजात के नवीनीकरण के लिए शुल्क जमा करा दिया हो, लेकिन covid-19 के कारण दस्तावेजों का नवीनीकरण नहीं हो पाया हो।
कैंसिल हुई ट्रेनों के टिकट का पैसा रिफंडिंग प्रक्रिया हुई शुरू। covid-19 की वजह से पूरे देश में बंद का फैसला जारी किया गया था, जिसके बाद से सभी तरह के सार्वजनिक वाहनों पर रोक लगा दी गई थी, जिसमें ट्रेन और विमान दोनों शामिल थे। वहीं इस दौरान जिन भी यात्रियों ने ट्रेन की टिकट बुक करवाई थी, उनके पैसे को अब रेलवे वापस कर रहा है। जानकारी के अनुसार पहले चरण की अवधि इकतीस मई दो हज़ार बीस तक रहेगी। इसमें इकतीस मई दो हज़ार बीस तक की ट्रेन में यात्रा का टिकट लेने वाले यात्रियों को उनका किराया लौटाया जाएगा। रेलवे ने यह साफ कर दिया है कि किसी भी यात्री का किराए के पैसे में कोई कटौती नहीं की जाएगी। इसके साथ ही यात्री पहले के लिए मूल टिकट दिखाकर भी रिफंड की मांग कर सकते हैं। वहीं भोपाल रेल मंडल ने इकतीस मार्च के बाद बंद का टिकट लेने वाले यात्रियों को रिफंड देने की घोषणा कर दी है। महाराष्ट्र में पचास हजार के पार हुई covid-19 से प्रभावित व्यक्तियों की संख्या। covid-19 से सबसे ज्यादा प्रभावित भारत का महाराष्ट्र राज्य है, जहां की स्थिति दिन प्रतिदिन खराब होती जा रही है। यहाँ पर हर दिन हजारों मामले सामने आ रहे हैं और यही कारण है कि बीते दिन महाराष्ट्र में मामलों की बढ़ोतरी देखने को मिली है। यह आंकड़ा पचास हजार के पार हो गया है। इन सबके बीच महाराष्ट्र सरकार ने केरल की सरकार से मदद की मांग की है। खबरों की माने तो मुंबई में बनने वाले साठ बेड के अस्पताल के लिए महाराष्ट्र सरकार ने केंद्र की सरकार से मांग करते हुए केरल के डॉक्टर और नर्सों को यहां भेजने की अपील की है, क्योंकि केरल सरकार काफी हद तक covid-19 के संक्रमण को रोकने में सफल साबित हुई है। ऐसे में उद्धव ठाकरे की सरकार ने मुंबई में covid-19 के मरीजों के इलाज के लिए अनुभवी डॉक्टरों को भेजने के लिए अनुरोध किया है। केंद्र सरकार ने कर्मचारियों के हित में किए कई अहम ऐलान। covid-19 के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए केंद्र सरकार ने अपने अधिकारियों और कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम की सुविधा दी थी, जिसमें बहुत से ऐसे कर्मी भी हैं जो विभिन्न केंद्रीय मंत्रालयों और विभाग में काम करते हैं। हालांकि covid-19 के संक्रमण को रोकने के लिए सभी कर्मी घर पर ही काम कर रहे हैं। हालांकि शुरुआत में यह स्पष्ट नहीं किया गया था कि बंद के दौरान वर्क फ्रॉम होम का वेतन मिलेगा या नहीं। ऐसे में कर्मचारी काफी ज्यादा परेशान थे, उन्हें उनका वेतन दिया जाएगा या नहीं। लेकिन अब वित्त मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार आउटसोर्स कर्मियों को बंद पीरियड में ऑन ड्यूटी माना जाएगा। स्थायी कर्मियों की तरह ही उन्हें भी वेतन दिया जाएगा, जिसकी जानकारी बाईस मई को वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने आदेश जारी करके दे दी है। Mark zuckerberg की संपत्ति में तीस अरब डॉलर का आया उछाल। covid-19 की वजह से भले ही कई सारे काम बंद हो गए हो, लेकिन लोग बेरोजगार भी हो गए हैं, मगर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी संपत्ति में इजाफा हुआ है, जिसमें facebook के संस्थापक Mark zuckerberg का नाम शामिल है। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले दो महीने में Mark zuckerberg की संपत्ति में करीब तीस अरब डॉलर का इजाफा हुआ है। मार्च के बीच में उनकी कुल संपत्ति सत्तावन दशमलव पांच अरब डॉलर थी, लेकिन वर्तमान में उनकी संपत्ति सतासी दशमलव पांच अरब डॉलर हो गई है, जिसके बाद ताजा रैंकिंग के अनुसार विश्व के तीस सबसे अमीर शख्स बन गए हैं। सीएनबीसी की एक रिपोर्ट के अनुसार जब से facebook ने अपने ऑनलाइन शॉपिंग फीचर की शुरुआत की है, उनके शेयर की कीमत अल्टीमेटली हाई पर पहुंच गई है। खबरों की माने तो facebook एक शेयर का भाव दो सौ तीस डॉलर पर पहुंच गया है। वहीं facebook द्वारा हाल ही में जारी किए गए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा लाने से facebook ने जूम को भी पीछे छोड़ दिया है। भारत को अगर चीन की कंपनियों को आकर्षित करना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार करने की है जरूरत। covid-19 के बढ़ते संक्रमण के कारण चीन में कई सारे व्यापारी अपने व्यवसाय को उठाकर दूसरे देश में निवेश करने का मन बना रहे हैं। ऐसे में भारत अपने लिए यह बेहद ही बेहतरीन मौका समझ रहा है, क्योंकि भारत की यह कोशिश है कि ज्यादा से ज्यादा कंपनी जो है वो भारत में निवेश करे, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने सभी अधिकारियों को अधिसूचना जारी कर दी है। एक्सपर्ट की माने तो अगर भारत चीन से निकली कंपनियों को आकर्षित करना चाहता है तो भारत को वर्तमान समय में इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार करने की जरूरत है, ताकि ज्यादा से ज्यादा निवेशक भारत की तरफ आकर्षित हो और यहां आकर एक बार फिर से अपने उद्योग का विकास कर सके।
वंदे भारत मिशन के तहत लंदन से इंदौर पहुंचे यात्री हुए भावुक। कोविड covid-19 के बढ़ते असर के बीच केंद्र सरकार ने दूसरे देशों में फंसे भारतीय विदेशियों को वापस लाने की मुहिम तेज कर दी है, जिसके तहत कई सारे विदेशी वापस अपने देश पहुंच चुके हैं। वहीं बीते दिन वंदे भारत मिशन के तहत लंदन से इंदौर पहुंचे यात्री भावुक होते नजर आए। खबरों की माने तो रविवार की सुबह एयर इंडिया का विमान लंदन से मुंबई होते हुए तिरानवे यात्रियों को लेकर इंदौर पहुंचा। अपनी जन्मभूमि पर पहुंचकर कई यात्री भावुक हो गए और बोले, अपने भारत जैसा कोई देश नहीं है। इंदौर पहुंचकर ही एरो ब्रिज में स्वास्थ्य विभाग की टीम ने उनकी जांच की है। इसके बाद ही उन्हें उनका सामान दिया गया। वहीं भारत वापस लौटे यात्रियों ने भारत सरकार का शुक्रिया अदा किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि भारत सरकार का दिल से हम शुक्रिया करते हैं। वहीं एक यात्री ने बताया कि वो पिछले चार महीने पहले अपनी बेटी की डिलीवरी के लिए गई थी, इसके बाद वो फंस गई थी और बड़ी मुश्किल से वापस लौटी है। विश्व कप को लेकर कल होगी चर्चा। covid-19 की वजह से क्रिकेट के सभी प्रारूप मैच को कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया था, जिसके परिणाम स्वरूप आईपीएल की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया। वहीं अब संशय की स्थिति में विश्व कप बढ़ रहा है, क्योंकि इस साल ऑस्ट्रेलिया में अक्टूबर नवंबर में विश्व कप का आयोजन होना है, जिसको लेकर के आईसीसी ने बैठक की चर्चा की है। खबरों की माने तो आईसीसी के सदस्यों के पास कई विकल्प है, जिसके अनुसार आईसीसी को छब्बीस मई को होने वाली सत्रह सदस्य बोर्ड की बैठक में आईसीसी चेयरमैन के चुनाव को लेकर चर्चा होगी। इसके साथ ही अगले साल फरवरी और फिर दो हज़ार बाईस में विश्व कप के आयोजन करवाने पर सोच विचार किया जाएगा। हालांकि दर्शकों और मीडिया के बिना भी इसका आयोजन करवाने पर सोच विचार किया जा रहा है। आईसीसी के अधिकारियों ने यह भी साफ कर दिया है कि आईपीएल और विश्व कप का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं होगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारत सरकार को चीन की कंपनियों को आकर्षित करने के लिए कौन-कौन से कदम उठाए जाने चाहिए? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।